DEV Next Level.
नमस्ते, मैं हूं देव, आपका म्यूजिक इंस्ट्रक्टर। बात करते हैं हम compression की। बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म है, चाहे साउंड डिजाइन की बात हो, चाहे मिक्सिंग की बात हो, चाहे मास्टरिंग की बात हो। मैं जब भी compression बिगिनर्स को सिखाता हूं तो हमेशा एक किक लेता हूं। किक का सैंपल बहुत ही आसान, बहुत ही सिंपल सैंपल है इस टॉपिक को समझाने के लिए। क्यों? क्योंकि सबसे पहले हमें समझना होगा डायनामिक रेंज। डायनामिक रेंज क्या चीज़ है? मान लीजिए आपका ये ऑडियो सैंपल है, तो मैं देखता हूं कि सबसे लाउडेस्ट पार्ट कहाँ है, ऑब्वियसली ये है, और सबसे क्वाइटेस्ट कहाँ है, वो ये है। सो सबसे लाउड और सबसे क्वाइट, इन दोनों का जो वॉल्यूम है उसका जो डिफरेंस है कि ये कितना डेसिबल होगा और ये कितना डेसिबल होगा, इसका जो डिफरेंस है उसे हम बोलते हैं डायनामिक रेंज। फॉर एग्जाम्पल, कोई वोकल है और वो पूरी दो या तीन मिनट की है, कहीं वो लाउड हो रही है, कहीं कम हो रही है, कहीं ज़्यादा कहीं कम, तो कम ज़्यादा कम ज़्यादा में सबसे ज़्यादा वॉल्यूम जहाँ होगा और सबसे कम कहाँ होगा, वो जो डिफरेंस है उसे हम कहते हैं डायनामिक रेंज। और compression का काम है उसी डायनामिक रेंज को कम करना, सो that मेरा पूरे का पूरा जो सॉन्ग है वो इवन सुनाई दे, अनइवन नहीं। किस तरह से, आइए देखते हैं। मैं इसे एक मिक्सर चैनल में ले गया और यहां पर मैं लेता हूं कंप्रेसर। यहां लिखा है डायनामिक्स, क्योंकि डायनामिक्स का पार्ट है ये, और यहां पर हम लेते हैं फ्रूटी कंप्रेसर। इस पर क्लिक करेंगे तो हमें कुछ नॉब्स यहां पर नजर आ रही हैं, जिसमें से सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट नॉब्स पांच नॉब्स होती हैं जो यहां पर हमें दिख भी रही हैं, जिसमें threshold, ratio, makeup gain, attack time और रिलीज टाइम ये होते हैं। आपने देखा होगा कि जब भी हम कोई fl studio का लेक्चर देखते हैं यूट्यूब के ऊपर, तो वो ये वाला कंप्रेसर नहीं, वो कुछ विजुअल कंप्रेसर यूज कर रहे होते हैं। वो कौन सा है, फिर से यहाँ क्लिक करते हैं, डायनामिक्स में जाते हैं और फ्रूटी लिमिटर। लिमिटर जब ये खुल गया तो आप देख सकते हैं यहाँ लिमिटर है और राइट साइड पे है कंप्रेसर। तो वो ये वाला क्यों यूज करते हैं? पहले मैं आपको ये बता दूं कि दोनों की जो एल्गोरिदम है, जो एनालॉजी है, वो बैक हैंड पे अगर देखें तो एग्जैक्टली सेम ही है, लेकिन यहां पर मैं विजुअली देख सकता हूं कि एग्जैक्टली मेरे ऑडियो सैंपल के साथ क्या हो रहा है, इसलिए लोग इसको प्रेफर करते हैं। मैं भी यहां पर आपको पढ़ाने के लिए ये वाला प्रेफर करूंगा, बट ये टेक्निक्स आप किसी भी, चाहे स्टॉक की बात करें चाहे एक्सटर्नल की बात करें, किसी भी कंप्रेसर पे सेम ही होगी। तो इसे मैं करता हूं कैंसिल, यहां से रिमूव ही कर देते हैं, राइट। और इस टॉपिक के एंड में मैं ये भी आपको बताऊंगा कि जब भी हम कोई एक्सटर्नल लेते हैं या कोई स्टॉक लेते हैं तो लिमिटर और कंप्रेसर हमेशा इकट्ठे क्यों लिखे होते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि एक चीज हमारी होती है रेशो, और रेशो होती है इनपुट इज टू आउटपुट।
यानी कि पूरी दुनिया में, सिर्फ मैं ऑडियो की बात नहीं करूंगा, चाहे आप, अम, अपनी कार के इंजन की बात करें, जैसे डीजल इंजन, हम कहते हैं ना सर्दियों में उसे ऑन रखें थोड़ी देर के लिए फिर वो चलेगा। क्यों? क्योंकि इसकी compression रेशियो बहुत ज़्यादा होती है, सोलह इस टू वन होती। कुछ भी चीज़, चाहे आप रबड़ प्रेस कर रहे हैं, चाहे आप प्लास्टिक की कोई बॉटल प्रेस कर रहे हैं, कोई कपड़ा प्रेस कर रहे हैं, दुनिया में किसी भी चीज़ को जब आप कंप्रेस करेंगे तो वो एक रेशो के साथ ही कंप्रेस होगा। कितना वो कंप्रेस हुआ, कितना दबा और कितना रिट्रैक्ट हुआ, कितना वो वापस आया। तो यहां पर ऑडियो की टर्म में इनपुट इज टू आउटपुट, और आप याद रखेंगे आउटपुट हमेशा वन होगी। कैसे? ये रही मेरी रेशो, compression रेशो। मैं जैसे ही इसकी नॉब को बढ़ाऊंगा तो आप यहां हिंट पैनल में देखिएगा, ठीक है, राइट क्लिक रीसेट। मैं जैसे जैसे इसे बढ़ाऊंगा आप यहां हिंट पैनल में देखिएगा, वहां लिखा है one point four is to one, two point nine is to one, five point eight is to one. मैं बढ़ाता जा रहा हूं सेवन पॉइंट एट, लेकिन राइट साइड पे जो आउटपुट है वो वन ही। इसका मतलब क्या है? बहुत ही सिंपल है। मान लीजिए यहां पर मैं कर देता हूं two is to one, hint panel में देखें two point zero is to one. इसका मतलब यह है कि जब मेरे ऑडियो को वो कंप्रेस करेगा तो दो डेसिबल अगर इनपुट है, यानी कि दो डेसिबल वो कंप्रेस करेगा तो एक डेसिबल वापस आउटपुट आ जाएगी। इसी रेशो के साथ जब चार डेसिबल प्रेस करेगा तो दो वापस आ जाएगी, आठ डेसिबल जब दबाएगा तो चार वापस आउटपुट आ जाएगी। किस तरह से, आइए देखते हैं। सबसे पहले मैं ऑडियो प्ले करके देखता हूं। हमारे सामने यहां पर एक किक दिख रही है। मैं थोड़ा सा इसे लूप को दूर ले जाता हूं ताकि हम इसे और आसानी से सुन पाएं। तो हमारे सामने यहां पर एक किक है, ठीक है, बहुत अच्छी बात है, उसका टॉप मुझे नजर आ रहा है। तो यहां पर दूसरी जो मेरे पास टर्म है वो है थ्रेशोल्ड। मैं इसे नीचे लेकर जाऊंगा, यहां पर लेफ्ट में एक लाइन आती है, वो मत देखिएगा, वो कंफ्यूज करती है। हमें सिर्फ ये जो पैरेलल ब्लू लाइन है इसी को हम देखेंगे, इससे आपको अच्छे से समझ आ जाएगा। मैं ऊपर से इस लाइन को कहीं भी लेकर आ रहा हूं, ये इमेजिनरी लाइन है, राइट। मैं कहीं भी लेकर आ रहा हूं, कहां पर वो आप हिंट पैनल में देख सकते हैं। चलिए मैं इसको लेकर आता हूं, अम, बारह डेसिबल तक, ठीक है। आप देख रहे हैं हिंट पैनल के अंदर माइनस ट्वेल्व डेसिबल लिखा है, यानी कि यहां से लेकर यहां तक बारह डेसिबल तक जो मैंने थ्रेशोल्ड की लाइन यहां पर खींच दी है, इसके ऊपर ही compression काम करेगा। मैं रेशो जितनी मर्जी बढ़ा दूं, इस लाइन के नीचे, थ्रेशोल्ड के नीचे ये जो हिस्सा है इंटैक्ट रहेगा, इस पे compression जो है, compression जो है बिल्कुल काम नहीं करेगा। अब यहां पर रेशो है टू इज टू वन। मैंने क्या बताया था कि यहां से जब दो डेसिबल वो प्रेस करेगा तो एक वापस आ जाएगा, यानी कि जब वो बारह डेसिबल प्रेस करेगा, हमने बारह नीचे लेकर गए हैं तो छह वापस आना चाहिए। देखते हैं प्ले करके।
तो आप देख सकते हैं ये जो व्हाइट कलर में है ये मेरी फाइनल आउटपुट है और जो वो पर्पल कलर दिखा रहा है वो कंप्रेस हो चुका है। और अगर मैं एग्जैक्टली देखूं जहां पे भी वो पॉइंट मुझे नजर आ रहा है तो मैं लेकर जाऊं तो आप हिंट पैनल में देखिए वहां क्या लिखा है, माइनस सिक्स। क्यों? क्योंकि टू की रेशो के साथ, टू इज टू वन की रेशो के साथ मैं नीचे ले गया था, बारह डेसिबल नीचे मैं ले गया था अपनी थ्रेशोल्ड, यानी कि छः डेसिबल के सेंटर पे वो ले आया है। मैं और नीचे लेकर जाऊंगा अगर, तो उस हिसाब से वो करता जाएगा। दो प्रेस किया और वन वापस आ गया, चार प्रेस किया तो दो वापस आ गया, बारह जब प्रेस किया तो छः वापस आ गया। और अगर मैं इसकी रेशो बढ़ा देता हूँ, टू की जगह मैं इसे थ्री कर देता हूँ, ठीक है, थ्री रेशो मैंने बढ़ा दी। अब देखते हैं क्या होना चाहिए। अब आप देखेंगे कि यहां पर और यहां पर दिखने में ही फर्क है, और ज्यादा कंप्रेस हो गया है क्योंकि मैंने रेशो बढ़ा दी थी। व्हाइट वाली मेरी फाइनल आउटपुट है और अगर मैं उसके ऊपर लेकर जाता हूं तो इस बार आपको वहां पर नजर आएगा एक और नंबर। क्यों? ये मेरा बारह ही है, ये मेरा जीरो ही है, रेशो है तीन। मतलब क्या हुआ, मैं तीन प्रेस करूंगा तो एक वापस आ जाएगा, जब मैं छह प्रेस करूंगा तो दो वापस आ जाएगा, जब मैं बारह प्रेस करूंगा तो चार वापस आना चाहिए, यानी आठ और चार। तो मैं यहां देखता हूं, वही देखिए एग्जैक्टली आठ के पास वो अप्रॉक्सीमेटली पहुंच गया है, राइट। सो इस तरह से आप कंप्रेस करते जाएंगे। अब यहां पर मैं देखता हूं कि जब मैंने compression की पूरे वोकल की, मेरे वोकल ऊपर नीचे थे, मैंने कोई लाइव इंस्ट्रूमेंट रिकॉर्ड किया वो ऊपर नीचे थे, काफ़ी प्रॉब्लम थी, मैंने उसे सेट कर दी, लेकिन वॉल्यूम तो डाउन हो गया। जब मेरा वॉल्यूम डाउन हो गया तो उसको मैं वापस पुराने वाले वॉल्यूम तक ले जाने के लिए मेकअप गेन का इस्तेमाल करूंगा। गेन बोल लीजिए, मेकअप गेन बोल लीजिए, वो वापस लाउड हो जाता है। मैं थोड़ा सा बढ़ाता हूं, आपको यहां पर ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन से नजर आ जाएगा। ठीक है, वही शेप है, वही compression है, वही पर्पल वाली compression साथ है, लेकिन अब व्हाइट वाली आउटपुट बढ़ गई है क्योंकि मैं गेन दे चुका हूं। अब यहां पर मेरे पास रह जाता है अटैक और release. Attack time, release time बहुत ही सिंपल चीजें हैं। क्या है, कितना लेट मेरा जो compression है वो आएगा और कितना लेट या जल्दी वो चला जाएगा। फॉर एग्जाम्पल मैं इसे यहां से बढ़ाता हूं, अटैक मैंने बढ़ाया है छत्तीस मिली सेकेंड और बढ़ा देते हैं। तो अगर आप ध्यान से देखें शेप में फर्क आनी शुरू हो गई क्योंकि ट्रांजिएंट जो है वो बाहर आ जाते हैं, ज़्यादा थोड़ा डीप हो जाएगा। फिलहाल बिगिनर्स को मैं बताना चाहूँगा कि आपने जब अपने किक, अपने स्नेयर ये स्ट्रांग रखने हैं, थोड़ी सी आप अटैक बढ़ा लेंगे सो that जो शुरू का ट्रांजिएंट है वो वाइट वाला, वहाँ पर compression काम ना करे, थोड़ा लेट काम करे, राइट। बहुत ही सिंपल, बहुत ही ईजी। अब लास्ट टॉपिक ये रह गया कि लिमिटर कंप्रेसर के साथ क्या कर रहा है। मैं इसे रेशियो बढ़ाता जाता हूँ, छः, आठ, बारह, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस, चालीस इस टू वन, पचास इस टू वन। एक टाइम पे जाके जब ये रेशियो हो जाएगी इन्फिनिटी इज टू वन, तो वो बन जाएगा लिमिटर।
Simple and easy. तो एक लाइन के अंदर अगर मैं आपको समझाना चाहूं कि लिमिटर क्या होता है, लिमिटर एक कंप्रेसर ही होता है जिसकी रेशो होती है इन्फिनिटी is to one. इसके बारे में गूगल पर और भी पढ़िएगा, आपको काफी नॉलेज मिलने वाली है। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए Dev next level signing out. नमस्ते।
Dev next level.